आज कॉल डॉप एक बड़ी समस्या बन चुकी है आज मुबाइल उभोकता लगतार इस परिशानी का सामना कर रहे हैं ऐसे में एक अलग तरहा कि इसको लेकर बहस छड़ गई है आपको बता दे तीन साल पहले यानि की साल 2015 के अगस्त महीने में प्रिधान मंतरी नरेंदर उन्होंने इस मामले में टेली कॉम कमपनियों के लचार रवये पर गुस्सा भी जाहिर किया था लेकिन प्रिधान मंतरी के सक्त निर्देश के बावाजूत कॉल डॉप की समस्या लगतार जारी है वहीं दूसी तरफ देश के संचार राज्ये मंतरी मनोज सिनहा का कहना है क कॉल डॉप दुनिया की आम समस्या है मतलब कॉल डॉप हर देश में होता है यह सिर्फ हमारे देश में ही नहीं है हाली में संसद ने कॉल डॉप को लेकर पूछेगए एक सवाल के जवाब ने उन्होंने ऐसा कहा था एसे में सवाल खड़ा हो रहा है कि क्या प्रधान मंतरी की भी बात को नजर अंदास किया जा रहा है आपको बता दे कि कॉल ड्रॉप खत्म करने की सरकार मुबाइल टावर नेट्वर्प को बढ़ाने पर जोर दे रही है इस काम के निये सरकारी भवनों का इस्तेमाल किया जा रहा है मुबाइल टावर को टेलीकॉम कंपनियों दौर आपस में शेयर करने के निये सरकार की तरफ से तरंग संचार की शुलुआत की गई हैं। नेक्स्ट नाइन टेक की रिपोट। अगर आप भी बनना चाह देटें एंकर और गोटर, पीचियो एटिटर, केमराएं या स्कृप राइटर तो हमें शंपर रहें।